Hello everyone, this is Surbhi, welcome to Study Hacks. कैसे हो सब? आई होप आप लोग सब ठीक हैं और अपनी स्टडी को बेहतरीन तरीके से कवर अप कर रहे हैं। डिस्कशन जो रहेगा आज का वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, फोर्थ फरवरी 2022 का। तो आइए आज का डिस्कशन जो है वो हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे बात की जा रही है वर्ल्ड कैंसर डे के बारे में। वर्ल्ड कैंसर डे जो है ये हर साल फोर्थ फरवरी को all over the world globally इसको सेलिब्रेट किया जाता है by the Union for International Cancer Cancer Control के द्वारा इसको स्टार्ट किया गया था, ताकि हम अवेयरनेस फैला सके वर्ल्ड वाइड, ताकि हम इससे रिलेटेड लोगों में एजुकेशन इम्प्रूव कर सके, उनको कैंसर की बीमारी के बारे में बता सके और साथ ही साथ इसको कैसे हमने प्रिवेंट करना है उसके बारे में भी जानकारी दे सके, ठीक है। और catalysing personal, collective and government action क्या क्या, यानी कि गवर्नमेंट के क्या क्या एक्शंस हैं स्पेशली कैंसर जो बीमारी है उसको एलिमिनेट करने के क्या क्या यहाँ पे जो पॉलिसीज़ लाई गई हैं कैंसर रिलेटेड, ठीक है, उसको भी लोगों के लोगों को अवेयर करना इस इस चीज़ के बारे में। तो ये सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पे अवेयरनेस फैलाई जाती है। थीम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसकी, क्लोज द केयर गैप, ठीक है, कि जो गैप है कैंसर पेशेंट के बिटवीन और साथ ही साथ जो हेल्दी पेशेंट है उसके बिटवीन, यानी कि जिसको कैंसर होता है कई बार डिस्क्रिमिनेट भी किया जाता है उसको, ठीक है, तो वो जो गैप देखने को मिलता है उसको क्या करना है, हमने फिल करना है, क्लोज द केयर गैप, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो यहाँ पे बात की जा रही है international day of human fraternity, ठीक है, फ्रेटर्निटी यानी कि मिलके हम लोगों ने एक यूनिटी में काम करना है, ठीक है, फ्रेंडशिप भाईचारा बढ़ाना है, ब्रदरहुड की ब्रदरहुड का जो कॉन्सेप्ट है वो सोसाइटी में लेके आना है, ठीक है। तो उसी से related international day of human fraternity यहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है every day every sorry every year fourth fourth February को, ठीक है। एम क्या है कि अवेयरनेस फैलाना लोगों में कि जो डिफरेंट डिफरेंट कल्चर है हमारे वर्ल्ड में, कंट्री में, डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, स्टेट में, तो different different cultures, religions, belief देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसको क्या करना है, चीज़ों को प्रमोट करना है ताकि हम मिलके सारी चीज़ों को क्या कर सके, ठीक है, सेलिब्रेट कर सके, ठीक है, उनके कल्चर को समझ सके, अलग अलग रिलीजन के, एजुकेट करना है लोगों को, स्पेशली उनका जो ट्रेडिशन है, ठीक है, अलग ट्रेडिशन के बारे में हम लोगों को जानकारी होनी चाहिए, ठीक है, as a citizen of India, ठीक है। तो साथ साथ म्यूचुअल रिस्पेक्ट होनी चाहिए, यानी कि कोई भी धर्म का पर्सन हो उसकी हमने रिस्पेक्ट करनी है, ये नहीं है कि कोई हिंदू है कोई मुस्लिम है, मुस्लिम है, ठीक है, ऐसा नहीं सोचना है, ठीक है, मिलके रहना है। तो डाइवर्सिटी जो है रिलीजन की उसको भी जानना है, ठीक है। फ्रेटर्निटी का मतलब ही क्या रहता है कि feeling of friendship and support between people in the same group, ठीक है, एक ही वर्ग के लोगों के बीच परस्पर मैत्री और सहायता की भावना, भाईचारा भातृभाव और बंधुता, ठीक है। तो आई होप आपको फर्टिनिटी का मतलब समझ में आया होगा, ठीक है। तो ये डे आप लोगों को पर्टिकुलर याद रखना है, जिसका नाम है international day of human fraternity, जिसको फोर्थ फरवरी को हम हर साल सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको ये, ये जो मैंने दो डेज आपको यहाँ पे डिस्कस किए हैं आपके साथ, तो आपको क्लियर हुए होंगे, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे लोकायुक्त और लोकपाल के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। अभी हाल ही में लोकायुक्त क्यों यहाँ पे न्यूज़ में है? केरला लोकायुक्त एक्ट जो है 1999 का, यहाँ पे अमेंडमेंट करने की बात की जा रही है और अमेंडमेंट करने के लिए यहाँ पे ऑर्डिनेंस लाया गया, ठीक है। ऑर्डिनेंस की अगर मैं बात करूँ सेंटर लेवल पे, यानी कि प्रेसिडेंट जो ऑर्डिनेंस लाते हैं वो आर्टिकल, आर्टिकल आपको याद रखना है वन टू थ्री के तहत, ठीक है। अगर गवर्नर की बात करें, जो स्टेट्स में गवर्नर ऑर्डिनेंस लेके आते हैं, वो आर्टिकल रहता है टू वन थ्री के तहत, ठीक है। तो ये आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका है इससे रिलेटेड, ठीक है। तो ये आर्टिकल आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि ऑर्डिनेंस जो प्रपोज किया गया, ठीक है, स्पेशली ये जो बिल, ये अभी ऑर्डिनेंस जो लाया गया है, स्पेशली यहाँ पे जो पावर्स हैं एंटी करप्शन वॉच डॉग, इसको लिमिट करने की बात की गई है। हुआ क्या था यहाँ पे, लोकायुक्त के, लोकायुक्त के द्वारा केरला के एक मिनिस्टर थे, ठीक है, उनको नेपोटिज्म के मामले में संलिप्त पाया गया था, जिसकी वजह से मिनिस्टर को रिज़ाइन देना पड़ा, ठीक है। तो उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे जो इसकी पावर है उसकी लिमिटेशन यहाँ पे डिफाइन करने की बात की गई है ऑर्डिनेंस के थ्रू, ठीक है। केरला कैबिनेट जो है यहाँ पे रिकमेंडेड किया गया गवर्नर के द्वारा ऑर्डिनेंस, ठीक है। प्रपोजल जो है ये गवर्नमेंट की जो पावर रहती है स्पेशली आइदर एक्सेप्ट और रिजेक्ट कर सकते हैं लोकायुक्त के after giving the opportunity of head, ठीक है। प्रपोज चेंजेस की अगर बात करें तो यहाँ पे जो चेंजेस अब, अब जो किए जा रहे हैं, ठीक है, स्पेशली यहाँ पे जो बोला जा रहा है केरला कैबिनेट जो है ये रिकमेंड करेगी, ठीक है, गवर्नर का जो ऑर्डिनेंस है जो प्रोमलगेट किया गया है, ठीक है, और साथ ही साथ जो प्रस्ताव में सरकार को सुने जाने का अवसर देने के बाद लोकायुक्त के फैसले को स्वीकार या अस्वीकार करने की शक्ति की मांग की गई है, ठीक है। तो ये जो प्रपोज किए गए हैं चेंजेस की, ये चेंजेस लाए जाएंगे, ठीक है, यानी कि लोकायुक्त की क्या करने की बात की गई है, उनकी पावर को लिमिट करने की बात की गई है। उसी के साथ साथ जो ये ऑर्डिनेंस है, ठीक है, जो ऑर्डिनेंस है ये क्वाजाई जुडिशरी इंस्टीट्यूशंस हैं, ठीक है, अर्ध जुडिशरी जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, ये क्या करते हैं, एक एडवाइजरी बॉडी है, ठीक है, ये एडवाइस देने का काम करते हैं, ठीक है।
और साथ ही साथ इनके जो ऑर्डर्स हैं will no longer be binding on the government, ठीक है। और क्या बोला गया है कि जो इनके ऑर्डर्स रहेंगे, ठीक है, तो ये बाइंडिंग बाध्यकारी नहीं होंगे सरकार के ऊपर, ऐसा यहाँ पे प्रपोज किया गया है इसमें, ठीक है, कि यहाँ पे ऐसे चेंजेस किए जाएंगे। और साथ ही साथ जो अभी बात करेंगे लोकपाल एंड लोकायुक्त के कॉन्सेप्ट की। लोकपाल एंड लोकायुक्त जो एक्ट है 2013 में आया, ठीक है, इस्टेब्लिशमेंट की गई इसके तहत लोकपाल की फॉर Union के लिए, ठीक है, लोकायुक्त फॉर स्टेट्स के लिए, ठीक है। यानी कि लोकपाल जैसे सेंटर में वर्क करता है वैसे ही जो लोकायुक्त है स्टेट्स में वर्क करता है, ठीक है। तो ये आप लोगों को याद रखना है। दीज जो इंस्टीट्यूशंस हैं ये स्टैट्यूटरी बॉडीज़ हैं without any any constitutional status, ठीक है। परफॉर्म जो इनके द्वारा फंक्शंस किए जाते हैं ऑफ एन ऑम्बुड्समैन, ठीक है। लोकपाल को या लोकायुक्त को ऑम्बुड्समैन भी बोला जाता है, ये एक स्वीडन वर्ड है, ठीक है। तो इनके द्वारा इंक्वायरी की जाती है स्पेशली करप्शन के अगेंस्ट, यहाँ पे इनके द्वारा चीज़ें देखी जाती हैं। इनके जो पब, जो पब्लिक फंक्शंस होते हैं उसके अगर उसमें करप्शन देखने को मिले तो ये क्या करते हैं, इंक्वायरी करते हैं रिलेटेड मैटर्स के ऊपर, ठीक है। अगर लोकपाल एंड लोकायुक्त एक्ट 2013 की बात करें तो ये, ये इसके द्वारा प्रोवाइड करवाया गया, इस्टेब्लिश किया गया इस एक्ट के तहत लोकपाल, ठीक है। तो लोकपाल जो है इसके चेयरपर्सन होते हैं एक, ठीक है। तो who has been, यानी कि वो चेयरपर्सन होंगे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रह चुके होंगे या फिर सुप्रीम कोर्ट के जज या एमिनेंट पर्सन जो फुलफिल करता है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इस पोस्ट के लिए। और साथ ही साथ लोकपाल जो है ये अपॉइंट किए गए थे 2019 में, ठीक है, फर्स्ट लोकपाल। इनके जो फंक्शन स्टार्ट हुए थे, यानी कि इनका जो वर्क था वो जो स्टार्ट हुआ मार्च 2020 में हुआ। और साथ ही साथ जो आज के टाइम में जो प्रेजेंट लोकपाल है ये फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जस्टिस है जिनका नाम है पिनाकी चंद्र घोष, ठीक है। तो ये एग्जाम में बहुत बार आ गया है, ठीक है, आ चुका है प्रीवियस एग्जाम्स में। तो ये याद रखना है कि आज के टाइम में इन प्रेजेंट लोकपाल कौन है, तो वो है पिनाकी चंद्र घोष, जिनको पीसी घोष भी बोला जाता है, ठीक है। और साथ ही साथ इनके साथ साथ चेयरपर्सन के साथ साथ और भी मेंबर्स होते हैं, ऑफिसर्स होते हैं, डायरेक्टर ऑफ एंड बोर्ड्स होते हैं, कॉरपोरेशन, सोसाइटी, ट्रस्ट यहाँ पे मिलकर काम करती है, ठीक है, जो इस एक्ट के द्वारा यहाँ पे इस्टेब्लिश किया गया, ठीक है। तो ये फंड जो इसको दिया जाता है इस ऑर्गेनाइजेशन को, ठीक है, लोकपाल या लोकायुक्त को, तो इस सेंटर के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। अगर बात करें इसमें जो सोसाइटी और ट्रस्ट बॉडी कवर की जाती है, स्पेशली जो फॉरेन रिसीव कंट्रीब्यूशन आता है अबव टेन लाख से ज़्यादा आता है, ठीक है, वो भी इनके द्वारा रिसीव किया जाता है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ ऑम्बुड्समैन की, ठीक है, हमारे इंडिया में, ठीक है, कि यहाँ हिस्ट्री कहाँ से ये ये वर्ड जो है ये कहाँ से निकल के आया, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। 1809 में इंस्टीट्यूशन जो था ओम्बुड्समैन, ये इनोग्रेट किया गया ऑफिशियली स्वीडन में। ट्वेंटी सेंचुरी में ओम्बुड्समैन इंस्टीट्यूशन डेवलप किया गया एंड ग्रो अप हुआ most significantly after second world war का टाइम ड्यूरेशन कब था, 1939 से 45 के बाद यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट था ये निकल के आया। 1967 में रिकमेंडेशंस दी गई वाइट रिपोर्ट के द्वारा 1961 में।
ग्रेट ब्रिटेन के द्वारा इसको अडॉप्ट किया गया इस इंस्टीट्यूशन को ओम्बुड्समैन का 1967 में, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट लार्ज नेशन जो डेमोक्रेटिक वर्ल्ड का, ठीक है, तो ये सिस्टम सामने निकल के आया। अगर अपनी कंट्री की बात करें इन इंडिया, ये जो कॉन्सेप्ट जो था कॉन्स्टिट्यूशनल ओम्बुड्समैन का, ये फर्स्ट प्रपोज जो किया गया था लॉ मिनिस्टर के द्वारा किया गया था, जिनका नाम था अशोक कुमार सेन। पार्लियामेंट में इनके द्वारा ये प्रपोज किया गया, कब? नाइनटीन सिक्सटीज़ में किया गया, यानी कि इसकी जो नींव रखी गई ना हमारी कंट्री में 1960 से ही ये बातें जो हैं ये स्टार्ट होनी शुरू हुई, ठीक है। अब बात करते हैं लोकपाल और लोकायुक्त जो टर्म है ये किसके द्वारा क्वाइंट की गई, ठीक है, वो थी एल एम संघवी। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों को याद रखना है। 1966 में फर्स्ट एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन आया, उनके द्वारा रिकमेंडेशन दी गई कि हमें सेट करने की ज़रूरत है, सेटअप करने की ज़रूरत है टू इंडिपेंडेंस जो अथॉरिटी है, स्पेशली सेंट्रल लेवल पे और स्टेट लेवल पे भी, ठीक है। उसी के साथ साथ 2002 में कमीशन के द्वारा फिर से रिव्यू किया गया वर्किंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो यानी कि कमेटी सेटअप की गई 2002 में, इसके रिगार्डिंग एम एन वेंकटचलैया इनके द्वारा रिकमेंडेशन की गई, रिकमेंड किया गया कि अपॉइंटमेंट कर देनी चाहिए लोकपाल और लोकायुक्त की। फिर 2005 में सेकंड एडमिनिस्ट्रेशन रिफॉर्म कमीशन लाया गया, उसके जो चेयरमैन थे वीरप्पा मोइली, इनके द्वारा रिकमेंड किया गया कि ऑफिस होना चाहिए लोकपाल का, जो इस्टेब्लिश किया जाना चाहिए जल्द से जल्द विदाउट एनी डिले, ठीक है। 2011 में सोशल मूवमेंट चला स्पेशली अन्ना हजारे जी का, ठीक है, India India against corruption movement चलाया गया अन्ना हजारे जी के द्वारा, काफ़ी ज़्यादा गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर रहा इसका, ठीक है। तो फिर सेंट्रल लेवल पे गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर आने की वजह से यहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा लोकपाल एंड लोकायुक्त बिल लाया गया 2013 में। फिर हमारे यहाँ पे सेंटर और स्टेट लेवल पे लोकपाल एंड लोकायुक्त जो है इसको इस्टेब्लिश किया गया, ठीक है। अगर मैं वे फॉरवर्ड की बात करूं कि बैटल जो आज के टाइम में देखने को मिल रही है अगेंस्ट करप्शन, ठीक है, तो इसको इफेक्टिव वे से लेके चलना पड़ेगा कि हम लोग इससे कैसे टैकल कर सकते हैं, कैसे अचीव कर सकते हैं, कॉम्प्रिहेंसिव रिफॉर्म ला सकते हैं, स्पेशली अपनी पॉलिटिकल, लीगल, एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेटिव और जुडिशियल सिस्टम में। नॉट थ्रू वन, यानी कि एक एक से काम नहीं चलेगा, शांति से हम यहाँ पे काम कर सकते हैं और साथ ही साथ मिलके करप्शन को कम कर सकते हैं। स्पेशली जो इस्टेब्लिशमेंट किया गया इफेक्टिव लोकपाल इंस्टीट्यूशंस का, ठीक है, तो ये एक, एक बेहतरीन मेजर्स थे, ठीक है, जो वन सच मेजर। तो लोक लोकायुक्त की अगर बात करें हमारी स्टेट में जो सेटअप किए गए, ठीक है, लोकपाल की तर्ज पर अगर राज्यों में सभी राज्य सरकार के कर्मचारियों, स्थानीय निकायों और राज्य निगमों के दायरे में लोकायुक्त की स्थापना की जानी चाहिए, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी, तो ये मैंने डिटेल में डिस्कस कर लिया। अगर फिर भी कोई डाउट होगा प्लीज़ अपने डाउट्स को ज़रूर शेयर कीजिएगा। केरला की पर्टिकुलर यहाँ पे बात हो रही थी, तो केरला जो है ये साउथ इंडिया में आपको देखने को मिला है, सदर्न इंडिया में। तमिलनाडु यहाँ पे इसकी बॉर्डर टच करता है और साथ ही साथ ये कर्नाटका में, ठीक है। तो यहाँ पे आप अरेबियन सी देख सक-, देख सकते हैं और यहाँ पे क्या है, लक्षद्वीप हमारे कंट्री की यूनियन टेरिटरी। अब यहाँ पे बात की जा रही है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में। अब ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा टाई अप किया गया है ministry of culture for development of Atmanirbhar Bharat centre के लिए, ठीक है। और साथ ही साथ एसबीआई के द्वारा साइन किया गया एक tri party memorandum of understanding. Tri party यानी कि इसमें तीन पार्टीज रहेंगी, ठीक है, जैसे Indira Gandhi centre for, Indira Gandhi centre for arts, national culture fund, ministry of culture, ठीक है, for development of Atmanirbhar Bharat for design, ठीक है। तो ये कहाँ पे देखने को मिलेगा, रेड फोर्ट वाले एरिया में, न्यू दिल्ली में, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्या है कि यहाँ पे रिमोट एंड सेलिब्रेट, सेलिब्रेट जो किया जाएगा, ठीक है, आत्मनिर्भर, सॉरी, जो हमारा सेवेंटी फिफ्थ जो हम आज़ादी की सालगिरह सेलिब्रेट कर रहे हैं, ठीक है, तो उसी के उपलक्ष्य में ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। स्पेशली जो जोग्राफिकल इंडिकेशंस हैं, ठीक है, यानी कि जिनको जीआई टैग का दर्जा मिल चुका है जिन प्रोडक्ट्स को, उसको हम प्रमोट करेंगे, उसको एक्सपोर्ट करेंगे, बूस्ट करेंगे अपनी इकोनॉमिक वैल्यू एडिशन, ठीक है, जितने भी हमारे प्रोडक्ट्स हैं कि हम उसको इंडिया से अनदर कंट्रीज़ में भेज सके, एक्सपोर्ट कर सके, ठीक है। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। अगर जियोग्राफिकल इंडिकेशन की बात आएगी है तो इसको भी हम डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन स्टेटस क्या होता है, स्पेशली उस गुड्स को दिया जाता है, उस सामान को दिया जाता है जिसका ओरिजिनेटिंग जहाँ पे हो, ठीक है, स्पेशली उसको आइडेंटिफाई किया जाता है ज्योग्राफिकल टेरिटरी में, ठीक है। तो इसमें जिस जिस प्रोडक्ट को दिया जाता है, एग्रीकल्चर सेक्टर में नेचुरल या मैन्युफैक्चर गुड्स को दिया जाता है, ठीक है। Geographical indication of goods registration and protection act 1999, ठीक है, तो ये रजिस्ट्रेशन प्रोवाइड करवाता है ये एक्ट। बेटर प्रोटेक्शन दी जाती है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन की, ठीक है, relating related to goods in India. Specially जो एक्ट है एडमिनिस्टर किया जाता है controller controller general of patent design and trademark, ठीक है, जो रजिस्ट्रार ऑफ ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस यहाँ पे देखने को मिलती हैं। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन रजिस्ट्री जो है, यानी कि ये हेडक्वार्टर इसके चेन्नई में है। रजिस्ट्रेशन जो है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का ये वैलिड रहता है टेन ईयर्स के लिए, फिर टेन ईयर्स के बाद इसको एक्सटेंड किया जा सकता है टाइम टू टाइम, ठीक है। तो साथ ही साथ ये पार्ट है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का, जो ट्रेड रिलेटेड एस्पेक्ट्स हैं ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, जिसको हम ट्रिप्स बोलते हैं, याद रखना आप लोगों को, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ झारखंड की सोहराई खोवर पेंटिंग, तेलंगाना की तेलिया रुमाल, थिरुवेंटिला केरला, दिंदीगुल लोक, खंदागी साड़ी तमिलनाडु की, ओडिशा का रसगुल्ला, शाही लीची जो बिहार से है, तो इनको जीआई टैग का दर्जा मिल चुका है, ठीक है। Agriculture and processed food product export development authority, जिसको अपेडा बोलते हैं। अपेडा क्या काम करती है, जितने भी हमारी कंट्री के एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड जो प्रोडक्ट्स हैं उसको एक्सपोर्ट करने का काम करती है अनदर कंट्रीज़ में, ठीक है। और ये ministry of commerce and industry के अंडर आती है, ठीक है।
तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं एसबीआई के बारे में। ये Indian multinational public sector bank है, फाइनेंशियल सर्विस स्टैट्यूटरी है, ठीक है, और हेडक्वार्टर इसके मुंबई में देखने को मिलेंगे। चेयरपर्सन आज के टाइम में दिनेश कुमार खैरा है, हेडक्वार्टर मुंबई। फाउंड इसको किया गया फर्स्ट जुलाई 1955 में, ठीक है। पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर आता है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बात की गई है Indian diplomatic of boycott Beijing games, ठीक है। अभी विंटर ओलंपिक्स हो रहे हैं कहाँ पे, चाइना बीजिंग में, ठीक है। तो हमारी कंट्री के द्वारा बायकॉट कर लिया गया है। क्यों? क्योंकि गालवान वैली में आपने लास्ट ईयर अगर बात करें तो गालवान वैली में क्या हुआ था, ठीक है, हमारे जवानों पर क्या हमला किया गया था, ठीक है। तो जिसके द्वारा हमला किया गया मेन, ठीक है, मेन वहाँ पे जो एक पर्सनैलिटी थी, ठीक है, उसके द्वारा जो हमला किया गया, ठीक है, तो उसको यहाँ पे जो मिसाल रहती है ना, उसको यहाँ पे होल्ड करने की यहाँ पे परमिशन दी गई, ठीक है, इसलिए हमारी कंट्री के द्वारा क्या किया गया, बायकॉट किया गया, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। विंटर ओलंपिक्स हो कहाँ पे रहे हैं, चाइना बीजिंग में हो रहे हैं, ठीक है। स्पेशली जिंगजांग जिंगजियांग वाला जो रीजन है, यहाँ पे उगूर जो कम्युनिटी है उसको बहुत ज़्यादा सप्रेस किया जाता है चाइना के द्वारा, ठीक है। अगर बात करें हमारी कंट्री का जो बॉर्डर है, ठीक है, कौन कौन सा एरिया जो है चाइना कंट्री के साथ टच करता है, ठीक है, स्पेशली जो वेस्टर्न सेक्टर की अगर बात करें तो वेस्टर्न सेक्टर जो एरिया है सबसे ज़्यादा इसकी जो बाउंड्री है वो टच करती है चाइना कंट्री के साथ, ठीक है, वो है 1570 किलोमीटर्स, ठीक है। सेंट्रल सेक्टर की अगर बात करें तो 545 किलोमीटर्स है, ठीक है। तो इसको बोला जाता है वेस्टर्न सेक्टर को एलएसी, ठीक है। ये जो चाइना के साथ जितनी भी बाउंड्रीज वगैरह टच करती हैं, ठीक है, हमारी कंट्री की, उसको एलएसी बोला जाता है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, ठीक है। ईस्टर्न सेक्टर की बात करें तो भूटान वाला एरिया को छोड़ के यहाँ पे आप देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश वाला जो एरिया है, ठीक है, तो ये इसको ईस्टर्न सेक्टर बोलते हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो बाउंड्री टच करती है वो वेस्टर्न सेक्टर की करती है, ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। अगर बात करें इंटरनेशनल बॉर्डर्स जो हैं हमारी कंट्री के, वो किसके द्वारा गाइडेड किए जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। इंडो पाकिस्तान बॉर्डर जो है बीएसएफ के द्वारा, इंडो बांग्लादेश बॉर्डर बीएसएफ के द्वारा, Indo China border Indo Tibetan border police के द्वारा यानी कि आईटीबीपी के द्वारा, इंडो नेपाल बॉर्डर सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी के द्वारा, इंडो भूटान बॉर्डर सशस्त्र सीमा बल SSB, Indo Myanmar border Assam rifles के द्वारा, ओके। और यहाँ पे बात की जा रही है, सेलिब्रेट किया गया हंड्रेड ईयर्स ऑफ भीमसेन जोशी का, ठीक है। तो हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी यहाँ पे सेलिब्रेट की गई। तो भीमसेन जोशी जो थे हमारी कंट्री में, ये एक रियॉन्ड सितार प्लेयर थे। इनका जन्म फोर्थ फरवरी 1922 में हुआ और इनको भारत रत्न से भी नवाजा जा चुका है 2009 में। और ये हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक से बिलोंग करते थे। इनकी डेथ हुई 24 जनवरी 2011 में, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये आप लोगों को याद रखने हैं, ठीक है। यहाँ पे बात की जा, जा रही है सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट की, ठीक है। तो सिल्वर लाइन जो प्रोजेक्ट है ये केरला का प्रोजेक्ट है। यहाँ पे जो पर्टिकुलर ट्रेन चलाने की बात की जा रही है, ठीक है। तो जो 12 घंटे का टाइम ड्यूरेशन लगता था एक जगह से दूसरी जगह जाने में, ठीक है, तो वो फोर घंटे में कवर किया जाएगा इसके चलते, ठीक है। तो लेंथ इसकी जो देखने को मिलेगी 532 किलोमीटर है। ट्रैक यहाँ पे देख सकते हैं 11 डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे कवर करेगी। और साथ ही साथ ये जो लैंड रिक्वायर्ड है, यानी कि जो टोटल हेक्टर्स हैं one thousand two hundred twenty six point forty five hectares है। स्पीड इसकी twenty two hundred kilometre per hours देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इसका जो कंस्ट्रक्शन वर्क है ये 2024 तक कंप्लीट किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कोलाम टू कासारगोड, ठीक है, यहाँ तक ये जो है ट्रेन जो चलेगी, ठीक है। तो सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट जो है ये आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे एक इशू भी निकल के आ रहा था क्योंकि ये वेस्टर्न घाट वाला एरिया है। वेस्टर्न घाट से रिलेटेड कमेटीज़ कौन-कौन सी है ये आप लोग बताइएगा। इससे रिलेटेड मैंने अलग से वीडियो बनाई है, प्लीज़ उसको वीडियो को जाके ज़रूर देखिएगा जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बात की जा रही है रणजी ट्रॉफी। रणजी ट्रॉफी किससे रिलेटेड है? क्रिकेट से रिलेटेड है। तो यहाँ पे मैचेस जो है ये स्टार्ट होंगे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रुपिंग, ओके। तो ये थे आज के Current Affairs. आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर कोई भी डाउट होगा इस लेक्चर के रिगार्डिंग तो अपने डाउट्स को कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, Instagram पे भी आप फॉलो कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you for watching my video. जय हिंद।